Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में बताऊंगी हरितालिका तीज, हरियाली तीज पर हम मिट्टी से शिव पार्वती कैसे बनाएं, और वो भी बहुत ही सरल तरीके से स्टेप बाय स्टेप। friends, आप चाहें तो मिट्टी के शिव पार्वती एक दिन पहले बनाकर भी रख सकती हैं, क्योंकि हरितालिका तीज पर कच्ची मिट्टी के भी शिव पार्वती बाज़ार में मिलते हैं पूजा करने के लिए। तो जब हम बाज़ार से लाकर पूजा कर सकते हैं तो हम अपने हाथों से बनाकर घर पर क्यों नहीं रख सकते हैं एक दिन पहले। लोग पूछते हैं कमेंट करके, क्या हम एक दिन पहले शिव पार्वती बनाकर पूजा के लिए रख सकते हैं? तो मैं कहूँगी हाँ, रख सकते हैं। जब हम हरितालिका तीज पर कच्ची मिट्टी के बने बाज़ार से मूर्तियाँ लाकर पूजा कर सकते हैं तो हम अपने हाथों से बनाकर क्यों नहीं रख सकते हैं? बिल्कुल रख सकते हैं। आप इसी तरह से एक दिन पहले मिट्टी की शिव पार्वती बनाकर रख लीजिए और फिर आप दूसरे दिन उनकी पूजा कर सकते हैं। आप चाहें तो इनको कलर भी कर सकते हैं। कलर करना कोई ज़रूरी नहीं है, हम तो वीडियो बना रहे हैं तो हम तो कलर करें करके दिखाएंगे आपको। तो आप चाहें तो इनको कलर कर सकते हैं और ना आपकी इच्छा हो तो बिल्कुल भी कलर ना करें। कलर करने से क्या होता है कि मूर्तियों का श्रृंगार भी हो जाता है। वैसे भी जब हम पूजा करते हैं तो मूर्तियों का श्रृंगार ज़रूर से ही करते हैं, और जो भी आभूषण उनको पहनाने हैं वो भी पहनाइए आप। मार्केट में डेकोरेशन के बहुत अच्छे अच्छे आइटम्स मिलते हैं, उनसे आप इनका श्रृंगार कीजिए और फिर दूसरे दिन इनकी पूजा भी आप कर सकते हैं। श्रृंगार करके पूजा करने की बात ही कुछ अलग होती है। हम तो जब भी अपने घर में हरितालिका तीज, हरियाली तीज की पूजा करते हैं तो इसी तरह से माता पार्वती का और भोलेनाथ का श्रृंगार करते हैं, इसलिए हम आपको कलर करके और श्रृंगार करके भी दिखाते हैं। friends, मैंने पिछले साल भी अपने चैनल पर मिट्टी से शिव पार्वती कैसे बनाएं इसके कई वीडियो डाले हुए हैं, वो भी आपने बहुत ही पसंद किए हैं। उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। मैंने अपने चैनल पर गाज माता की पूजा के लिए भील भीलनी कैसे बनाएं, महालक्ष्मी पूजा के लिए गजलक्ष्मी और हाथी कैसे बनाएं और माता दुर्गा कैसे बनाएं, ये सभी अपने चैनल पर डाले हुए हैं। उनके सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां जाकर चेक कर लेना। और यदि आप एक दिन पहले मूर्तियां बनाकर रख रहे हैं तो मूर्तियों को कैसे रखना है ये भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बीच में कहीं भी स्किप मत कीजिएगा।
मैंने यहाँ पर थोड़ा सा माता पार्वती का, भोलेनाथ का और गणेश जी का श्रृंगार किया हुआ है। मैंने यहाँ पर पैरों में पायल पहनाई हुई है, गले में जंजीर पहनाई हुई है, इयरिंग्स पहनाए हुए हैं और भोलेनाथ का मैंने त्रिपुंड से थोड़ा सा श्रृंगार किया हुआ है और थोड़ा सा श्रृंगार मैंने गणेश भगवान का भी किया हुआ है। कलर और श्रृंगार करना आपके इच्छा के ऊपर निर्भर करता है, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। आप चाहें तो श्रृंगार कर भी सकते हैं, कलर कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं।
friends, मैं अब आपको बताऊंगी जब आप एक दिन पहले मूर्तियां बनाकर रखते हैं तो किस तरह से हमें मूर्तियां बनाकर रखनी चाहिए जिससे इंद्र हमारी पूजा का फल ना ले सकें। तो आप एक दिन पहले इन मूर्तियों को बनाकर रख लीजिए और इस तरह से कपड़े से ढाँक कर रख दीजिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें। और यदि आप मेरे चैनल RightchoiceNeeraj पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जिससे मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।